आम को भारत में फलों को रजा कहा जाता है और ये भारत का राश्चे फल भी है भारत के उत्तर में हिमाले से लेकर दक्षिन में कन्यकुमारी तक पर पस्चिम में गुजराश से लेकर पूरव में आसाम तक सभी जगा आम उगाई जाते हैं आम उत्पादन के मामले में भारत पहले नंबर पर है भारत तुनिया के कुल आम उत्पादन में 52 प्रतिशत योगदान देता है मुगल बाश्चा अकबर ने बिहार के दरबंगा में एक लास से भी ज़्यादा आम के पेड़ों का बाग लगवाया था जिसे अब लाखी बाग कहते हैं भारत के कई लोग गीतों में आम जुड़ा हुआ है महाकवी कालिदास इसकी प्रसिंसा में गीत लिख चुके हैं हिंदू धर्म में हवन, यग, उजा, कथा, तेवार तथा अन्य सभी मंगल कारें में आम की लकडी, पत्ते, फूल या इनमें से किसी भी एक वस्तू का प्रयोग अवश्य होता है आम खाने के सिवाए अचार, चटनी, केक और कोल्डरिंग बनाने में भी काम में लाया जाता है आम का मूल स्थान भारत है, भारत में पिछले पांच जार सालों से भी ज़्यादा समय से आम को खाया जा रहा है भारत में आम को फलो का रजा केवल इसलिए नहीं कहा जाता की भारत में इसका उत्पादन बहुत जादा होता है बल्कि इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसे खाने से कए फायदे होते हैं आम में विटामिन A, B समेट सभी पोशक तत्व होते हैं जो शरीर को सिहत मन रखने के साथ साथ विमारियों से भी बचाते हैं कैंसर से लड़े आम में मौझूद एंटी आक्सिजेंट कैंसर के प्रभाव को कम करते हैं आम में मौझूद मैलेक एसिड और सिट्रिक एसिड एसिड एसिड़ी को दूर करते हैं आम खाने से सेक्स इच्छा बढ़ती है क्योंकि इसमें विटामिन E काफी मात्रा में पाए जाता है जो कि सेक्स इच्छा को बढ़ाने वाला विटामिन है अगर आम और जामून के रस को बराबर वातना में मिलाकर कुछ दिनों तक पिया जाए तो डाइबटी जोग ठीक हो जाता है आम खाने से कई और फाइदे भी होते हैं जैसे कि यह शरीर को तुरंट उर्जा देता है जहरले पतारत को शरीर से बाहर निकालता है कब से बचाता है आम में शुगर बहुत अधिक मातरा में होता है इसलिए मोटे लोगों को आम को कम मातरा में खाना चाहिए आम एक गरम फल है और काफी खटा भी होता है इसलिए ज़्यादा आम खाने से कई बार मौहासई हो सकते हैं तो दोस्तों आम से जुड़ी ये जानकरी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो पसंद आया हो विसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले